हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। मैं भी बहुत बढ़िया हूं। एंड आज की इस वाली वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Royal Enfield Bullet 350 next generation की मॉडिफिकेशंस के बारे में। क्या क्या मॉडिफिकेशंस आप लोग इस बाइक में करवा सकते हैं जो कि मैंडेटरी है, एंड कुछ मॉडिफिकेशंस जो सिर्फ और सिर्फ लुक के लिए करानी चाहिए। सो वो आज हम लोग कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं दोस्तों। आज की जो वीडियो होने वाली है वो अगर आप लोग bullet 350 next generation लेने जा रहे हैं, लेने की प्लानिंग कर रखे हैं, या आप लोगों ने ऑलरेडी अपनी बाइक को बुक कराया हुआ है, सो ये वाली वीडियो आप लोग जरूर देख लेना, क्योंकि ये वाली वीडियो देखने के बाद आप लोगों का जो पैसा है वो काफी ज्यादा सेव होगा, काफी ज्यादा बच जाएगा। क्योंकि मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कहां से आप लोग अच्छी से अच्छी मॉडिफिकेशन करा सकते हैं बहुत ही ज्यादा कम प्राइजेस में। चलिए दोस्तों करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट फटाफट से। सो दोस्तों अगर मैं सबसे पहले आप लोगों को बताऊं, आप लोग सबसे पहली मॉडिफिकेशन कहां से करा सकते हैं जो आप लोगों को बेस्ट मिलेगी दोस्तों, वो है आप लोग इसमें थोड़ी सी जो मॉडिफिकेशन है वो कंपनी से करवा सकते हैं। बाकी जो मॉडिफिकेशन है वो आप लोग अपने लोकल मार्केट से, अपने नियरेस्ट जो भी कोई रॉयल एनफील्ड की मार्केट हो जहां पे आप लोगों को उसकी एसेसरीज मॉडिफिकेशन के जो सामान है वो मिल जाए, वहां से आप लोग उनको करवा सकते हैं। सबसे पहली मॉडिफिकेशन जो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा वो है दोस्तों इसमें एक सम गार्ड। दोस्तों जब से रॉयल एनफील्ड ने अपनी जो स्प्लिट चेसी है यानी कि ड्यूअल चेसी जब से अपनी बाइक में इंट्रोड्यूस की है, तब से दोस्तों अपनी बाइक में जो है रॉयल एनफील्ड जो सम गार्ड है उसको बहुत ही ज्यादा प्रमोट करने लग गया है, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा मैंडेटरी एक एसेसरीज हो चुकी है दोस्तों जब से, बिकॉज गाइज उसकी जो चेसी है वो स्प्लिट हो चुकी है एंड उसमें बीच में आप लोगों का जो इंजन है वो काफी ज्यादा बाहर रहता है, जिस वजह से दोस्तों अगर इफ इन केस अगर आपकी बाइक सामने से हिट होती है या नीचे से कोई ब्रेकर या कोई बड़ा पत्थर या कहीं पे भी अगर, अगर आप लोग अपनी बाइक को ऐसी जगह लेके जा रहे हैं जहाँ रोड वगैरह टूटी हुई है और वो आपके इंजन पे हिट हो गया, सो आपका जो इंजन है दोस्तों वो टूट सकता है, ठीक है। तो इंजन ब्रेक हो सकता है। इसके अलावा दूसरी चीज क्या है, वो काफी ज्यादा मड वगैरह उसमें बहुत ज्यादा, अ, डस्टिंग वगैरह बहुत ज्यादा बन जाती है दोस्तों अंदर। सो उसमें भी आप लोगों को थोड़ी सी प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिलेगी, आपको अपनी बाइक रेगुलरली साफ करवानी पड़ेगी, ठीक है। तो सम गार्ड जो है वो इसीलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा आप लोग अगर सम गार्ड लगवा लेते हैं तो ज्यादा बेटर है, क्योंकि रॉयल एनफील्ड आप लोगों को अच्छी खासी क्वालिटी का एंड पूरी प्रॉपर आर एन डी के बाद आप लोगों को अपनी जो एसेसरीज है वो सेल करता है दोस्तों। बाहर मार्केट में क्या होता है दोस्तों, किसी ने भी दोस्तों अपने खुद की फैक्ट्री में कोई भी एसेसरीज बना के आप लोगों को भेज दी और आपने अपनी बाइक में उसके भरोसे पर लगवा ली, सो देखिए वो कभी भी आर एन डी वगैरह प्रॉपर टेस्टिंग वगैरह नहीं करेगा। लेकिन कंपनी अगर आप लोगों को कुछ भी सेल कर रही है सो उसकी प्रॉपर टेस्टिंग वगैरह दोस्तों कंप्लीट होती है, तब जाके वो मार्केट में कंपनी, अ, लॉन्च करती है, क्योंकि कंपनी को पता है अगर वो कोई को टूट गया या कुछ भी, अ, कल को नुकसान हो गया सो दोस्तों कंपनी पे ही बात आएगी, ठीक है। सो जब भी कोई बात आती है दोस्तों ऐसी एसेसरीज की जो आपकी और आपकी बाइक की दोनों की सेफ्टी करती है, सो मैं कहूंगा आप लोग उसको कंपनी से ही लगवाना ज्यादा प्रेफर कीजिए, ठीक है। सम कार्ड आप लोगों को बता दिया मैंने, जिसकी कॉस्टिंग आप लोगों को 3100 से लेकर 3300 रुपीज के बीच में मिलती है। इसका प्राइस जो फ्लक्चुएट होता रहता है, जब आप अपनी बाइक लेंगे तो इसके बीच में ही आप लोगों को उसका प्राइस मिलेगा।
Let's come to our second accessories जो कि है दोस्तों इसमें एक लेग गार्ड या क्रैश गार्ड जिसे हम कहते हैं या इंजन गार्ड हम जिसे कहते हैं। ये तीन नाम से दोस्तों बहुत ज्यादा फेमस है, leg guard, crash guard and engine guard. ये दोस्तों कंपनी जो है बहुत अच्छे जो लेग गार्ड है, इंजन गार्ड है, वो सेल करती है। रॉयल एनफील्ड में अगर मैं बात करूं दोस्तों bullet 350 next generation के, तो आप लोगों को ऑलमोस्ट 4 से 5 जो वेरिएंट्स हैं इसमें वो आप लोगों को देखने को मिलेंगे दोस्तों। वो आप लोग जिस भी तरीके का आप लोग लगवाना चाहें आप लोग लगवा सकते हैं। आप लोगों को सिंगल रोड भी मिलेगा, बटरफ्लाई भी मिलेगा, ट्रेपीजियम भी मिलेगा, ऑक्टागन भी आप लोगों को मिलेगा एंड और भी एक दो तरीके के एक्स्ट्रा आप लोगों को जो इसमें इंजन गार्ड है वो देखने को मिलते हैं। इनकी कॉस्टिंग की बात करूँ तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ बाईस सौ रुपए से शुरू हो जाता है and it goes up to forty six hundred rupees in India, ठीक है। सो ये इसके प्राइसेस आप लोगों को मिलते हैं, कलर्स आप लोगों को मिल जाएंगे, फुल क्रोम भी मिल जाएगा, फुल ब्लैक भी आप लोगों को मिल जाएगा, क्रोम एंड ब्लैक दोनों में भी आप लोगों को मिल जाएगा। सो ये काफी तरीके के जो इसमें इंजन गार्ड है वो आप लोगों को देखने को मिलते हैं एंड ये एक मजबूत चीज है दोस्तों, मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा। देखिए जहां आप लोग 2 लाख रुपए खर्च कर रहे हैं वहां पे दस हजार रुपए भी खर्च कर दीजिए, 2-3 मॉडिफिकेशन और कंपनी से लगवा लीजिए, तो आप लोगों को क्या है दोस्तों लाइफ टाइम के लिए बेफिक्र वाली जो चीज होती है वो हो जाती है। ये नहीं रहेगा कल को आपकी बाइक गिरती है सो बाहर के जो होते हैं दोस्तों वो टूट सकते हैं, बैंड हो सकते हैं, लेकिन कंपनी का कभी भी ना टूटेगा ना बैंड होगा। सो गाइस बात करते हैं हमारी थर्ड एसेसरीज के बारे में जो कि है अलॉय व्हील्स। दोस्तों मैं थर्ड चीज आप लोगों को सजेस्ट करूंगा, आप लोग कंपनी से जो लगवा सकते हैं वो है अपनी बाइक के अंदर alloy wheels. And I know company जो है अलॉय व्हील्स काफी महंगे सेल करती है, काफी कॉस्टली सेल करती है, लेकिन दोस्तों जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, आप लोग यहाँ पे पैसे मत देखिए, कॉस्टिंग मत देखिए, आप लोग यहाँ पे सेफ्टी देखिए एंड जो प्रोडक्ट आप लोग अपनी बाइक में लगवा रहे हैं उसके ऊपर प्रॉपर रिसर्च हुई हुई है, प्रॉपर आर एन डी हुई है, प्रॉपर टेस्टिंग हुई हुई है, तब जाके कंपनी उसको सेल कर रही है। अलॉय व्हील्स एक इतने इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों बाइक में। अगर इफ इन केस अगर आप कोई सस्ते लगवा लेते हैं पाँच छह हजार रुपए के एंड वो टूट गए, सो आप लोग की दोस्तों लाइफ के साथ बहुत बड़ा रिस्क आप लोगों को हमेशा बना रहेगा, ठीक है। सो कंपनी के साथ आप लोगों को ऐसा रिस्क नहीं रहेगा। माना वो एक बार में आप लोगों को थर्टीन थाउजेंड, फोर्टीन थाउजेंड के आसपास आप लोगों को देखने को मिलते हैं, लेकिन दोस्तों एटलीस्ट आप और आपकी बाइक प्रॉपर दोनों सेफ रहेंगी, ठीक है। सो इसमें आप लोगों को डरने वाली बात नहीं रहेगी। सो दोस्तों ये थी मेरी 3 Must Have Accessories जो आप लोग कंपनी से लगवा सकते हैं। अब बात करते हैं अगर आप लोग बाहर से लगवाना चाहते हैं, आफ्टर मार्केट कहीं से एसेसरीज लगवाना चाहते हैं, तो आप लोग कौन-कौन सी लगवा सकते हैं। सबसे पहले एसेसरी जो आप लोग बाहर से लगवा सकते हैं वो है इसमें सीट कवर। दोस्तों कंपनी जो है सीट कवर काफी महंगा सेल करती है, काफी कॉस्टली सेल करती है, यानी कि दोस्तों 1500 से लेकर 1800 के बीच में कंपनी सीट कवर सेल करती है, जो आप लोग बाहर से भी लगवा सकते हैं। आप लोगों को इजीली 300, 400, 500 की रेंज में कोई भी बहुत ही ज्यादा इजीली आपकी बाइक में फिट कर देगा, ठीक है। इसमें ऐसा कोई भी डरने वाली बात नहीं है, ये आप कहीं से भी लगवा सकते हैं, इसमें आप लोगों की जो कॉस्टिंग है वो बचेगी। इसके अलावा दोस्तों सेकंड एसेसरी जो आप लोग बाहर से लगवा सकते हैं वो है दोस्तों इसमें आप लोग एलईडी लाइट हेडलाइट में लगवा सकते हैं। ये मैं रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि कंपनी जो देती है वो बहुत ही ज्यादा रिसर्च करने के बाद देती है, लेकिन बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ दोस्तों आज के टाइम पे लगवाते हैं, सो लुक के हमारे लगवाते हैं, हालांकि वो मुझे भी पता है ये चीज, लुक काफी अच्छी हो जाती है लगाने के बाद, लेकिन विजिबिलिटी जो होती है वो थोड़ी सी कम हो जाती है एलईडी लाइट्स में। सो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग ना ही लगवाएं, लेकिन अगर आप लोगों को लगवानी है अपनी बाइक की लुक मेंटेन कराने के लिए, लुक बढ़िया लगाने के लिए, तो आप लोग उसमें जो एलईडी हेडलाइट है वो बाहर से इंस्टॉल करवा सकते हैं, जो आप लोगों को इजीली 2000 की रेंज में मिल जाती है बाहर।
थर्ड एसेसरीज या हम लोग कह सकते हैं कि मॉडिफिकेशन जो रॉयल एनफील्ड सेल करता है दोस्तों अपने कस्टमर्स को जब आप बाइक लेंगे, वो है इंजन बफिंग। दोस्तों इंजन बफिंग, इंजन रबिंग, ये सब अपनी बाइक में आप लोग कंपनी से अवॉइड कराइए दोस्तों। ये अपनी बाइक में करवाने से पहले बचिए आप। तो दोस्तों कंपनी जो है इसमें आप लोगों से बहुत ज्यादा जो कॉस्टिंग लेती है, ऑलमोस्ट 2000 से लेकर 3000 के बीच में इंजन बफिंग रबिंग करती है। एंड इसी के साथ साथ कंपनी आप लोगों को ये भी बोलती है कि भाई टेफ्लॉन कोटिंग जो है ये करवा लो हमसे, हम बहुत अच्छी करते हैं। एंड ये आप लोगों को ऊपर से 2000 3000 देने पड़ेंगे, 2000 3000 रबिंग बफिंग के देने पड़ेंगे। सो ऑलमोस्ट चार साढ़े चार हजार के आसपास कंपनी जो है इसकी कॉस्टिंग बैठाती है। अगर मैं बात करूँ दोस्तों कंप्लीट क्रोम इंजन बफिंग वगैरह एंड टेफ्लॉन कोटिंग, से आप लोगों की बाहर इजीली टू थाउजेंड रुपीज में दोस्तों दोनों चीजें हो जाएंगी। हजार रुपए के आसपास रबिंग बफिंग होती है एंड टेफ्लॉन कोटिंग भी हजार बारह सौ रुपए के आसपास होती है बाइक पे। तो ये जो है आप लोग अपनी बाइक में बाहर से करवा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हमारी जो चौथी चीज़ है वो है इसमें आप लोग जो साइलेंसर है, जो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता आप लोग अगर चेंज करवाना चाहते हैं, क्योंकि जैसा मैंने बताया बहुत लोग करवाते हैं दोस्तों अपनी बाइक में लुक के लिए, वो दिखाना चाहते हैं भाई दो तीन गलियां दूर हमारी बाइक की आवाज़ है, पता लगे भाई हम बुलेट लेके आए हैं, एक रॉयल एनफील्ड लेके आए हैं। तो दोस्तों इस चीज़ को मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन फिर भी आप लोग लगवाना चाहते हैं तो इसमें एक Exhaust जो है वो चेंज करवा सकते हैं, ठीक है, एट योर ओन रिस्क। मैं इसमें बिल्कुल भी जो सपोर्ट है वो किसी को नहीं करता, भाई साइलेंसर लगवाओ, डीएल लगवाओ, ठीक है। मैं मेरे कहने से आप लोगों की बाइक दोस्तों प्रॉपर एक लीगल बाइक रहनी चाहिए जो आपको भी प्रॉब्लम ना करे, आपके नेबर्स में, आपके आस पड़ोस में किसी को प्रॉब्लम ना करे, एंड जो पुलिस वालों को भी ट्रैफिक रूल्स को ब्रेक करने में भी कोई प्रॉब्लम ना करे, ठीक है। इसके अलावा अगर आप लोग इसमें कोई बेस वेरिएंट ले रहे हैं या आप लोग इसमें मिड वेरिएंट ले रहे हैं या आप टॉप वेरिएंट भी ले रहे हैं, इसके अंदर आप लोगों को अलॉय व्हील्स ट्यूबलेस टायर नहीं मिलते हैं। सो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा आप लोग इसमें बाहर से ट्यूबलेस टायर जरूर करवा लें दोस्तों, क्योंकि इसमें ट्यूब टायर है, कहीं भी पंचर हो गया तो बहुत प्रॉब्लम आप लोगों को आने वाली है। एंड आप लोग इसमें ट्यूबलेस टायर लगवा लेंगे तो आप लोगों को जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगी। एंड ये जो ब्रांड न्यू टायर्स होते हैं दोस्तों कोई भी एक्सचेंज में ले लेता है एंड बहुत अच्छे प्राइस इनका आप लोगों को मिल जाएगा। या अगर आप लोगों को सेल नहीं करना तो आप इन्हें भी रख सकते हैं। एंड आप लोग चार साढ़े चार हजार रुपए में इसके फ्रंट बैक दोनों जो टायर्स हैं वो चेंज करवा सकते हैं, इसको ट्यूबलेस करवा सकते हैं। सो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो जो मैंने आप लोगों को आज बताई प्रॉपर तरीके से क्या क्या आप लोग इसमें एसेसरीज करवा सकते हैं एंड कहां से आप लोगों को करवानी चाहिए एंड कितने की आप लोगों को पड़ेगी। कंप्लीट डिटेल पे मैंने बात करी आज इस वाली वीडियो में। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। बाकी चैनल पे आप लोग नए थे, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आप लोग आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी प्लीज कर दीजिए। चलिए मिलते हैं कल शाम छह बजे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।